Hello friend, Tech4fun YouTube channel में आपका फिर स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में लोग जानेंगे Flipkart Pay Later का पेमेंट फर्स्ट टाइम कैसे करें। जी हाँ दोस्तों, अगर आप Flipkart Pay Later यूज करते हैं तो उसको repayment करने की आवश्यकता होती है। तो मैं आज आपको बताऊंगा आप first time Flipkart Pay Later का पेमेंट कैसे करें। तो उसके लिए मैं Flipkart का ऑफिशियल ऐप जो है वो ओपन कर लेता हूँ। ऐप ओपन करने के बाद आपको जाना है अकाउंट पे। अकाउंट पे जब जाओगे तो आपको यहाँ पे देखिए सारा दिख जाएगा आपका Flipkart plus, my order, choose language, my wish list और नीचे में है Flipkart Pay Later. यहाँ पे आपको व्यू डिटेल में जाना है और ड्यू आपको यहाँ पे दिखा रहा होगा। तो देखिए मेरे केस में यहाँ पे चौदह सौ उनहत्तर रुपये का यहाँ पे ड्यू दिखा रहा है। इसमें इंक्लूसिव usage fee पंद्रह रुपया, तो पंद्रह रुपया का मुझे एक्स्ट्रा चार्ज काटा गया है और ड्यू डेट दिखा रहा पाँच अगस्त का। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसका जो बिलिंग पीरियड है वो हर एक मंथ का लिए कैलकुलेट होता है और मंथ के लास्ट में आपको आपका बिलिंग कैलकुलेट होता है। Flipkart Pay Later का कुछ फीचर्स मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे आपको सबसे पहले तो दिखा रहा है इंस्टेंट रिफंड। आप कोई भी अगर सामान को ऑर्डर करते हैं और उसको कैंसिल कर देते हो या फिर आप उसको रिफंड डालते हो तो इंस्टेंट रिफंड आपको तुरंत ही मिल जाता है। अगर वही अगर बैंक अकाउंट है या फिर कोई और चूज करते हो तो दो तीन दिन का प्रोसेसिंग समय लग जाता है। दूसरा ऑप्शन आपको यहाँ पे फीचर्स दिखाता है कि no interest for thirty day. अगर आप तीस दिन के लिए इसको क्रेडिट में लेते हो और सही टाइम पे पेमेंट कर देते हो तो आपको जीरो रुपया इंटरेस्ट पे करना होता है। उसके बाद आपको वन क्लिक पेमेंट, एक क्लिक में पेमेंट हो जाता है, क्योंकि आपको कोई ओ टी पी वगैरह यहाँ पे उतना मांगता नहीं है, मांगता भी तो ये ऑटोमेटिक आपके ऐप और एस एम एस का जो आपका परमिशन दिया हो उससे वो ऑटोमेटिक रिट्राइव कर लेता है। और यहाँ पे इस Flipkart Pay Later के अगर यूज करते हो तो आप अपना क्रेडिट स्कोर भी यहाँ से इम्प्रूव कर सकते हो अगर आप समय समय पे इसका पेमेंट करते रहते हो तो। मैं आपको बता दूँ कि Flipkart Pay Later मैं भी अभी से यूज कर रहा हूँ। देखिए मेरा क्रेडिट लिमिट भी बस दो हज़ार का ही है। दो हज़ार में मैंने चौदह सौ चौवन रुपये का मैंने शॉपिंग किया था और पाँच सौ छियालीस रुपये अभी क्रेडिट मतलब अभी भी बाकी है, मैं शॉपिंग कर सकता हूँ। मैं आपको अभी बताया था कि मैंने चौदह सौ चौवन रुपये का शॉपिंग किया था, पंद्रह रुपये का मुझे एक्स्ट्रा यूजेज चार्ज यहाँ पे मेरा जोड़ा गया है। तो देखते हैं ये क्यों जोड़ा गया है। यहाँ पे ये आइकन दिख रहा है क्वेश्चन मार्क का, इसको क्लिक करते हैं। तो इसको क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे दिख रहा है व्हाट इज़ usage fee. तो usage fee क्या लगता है, तो देखिए यहाँ पे दिखा रहा है कि एक हज़ार प्रति एक हज़ार में आपको दस रुपये का यूजेज चार्ज यहाँ पे Flipkart आपको अप्लाई करता है, मतलब आपको चार्ज करता है। देखिए यहाँ पे सेकंड नंबर में दिखा रहा है कि अगर आप एक हज़ार से कम का शॉपिंग करते हो तो आपको जीरो रुपया यूजेज चार्ज के तौर पे पेमेंट करना पड़ता है। वही अगर एक हज़ार से ज़्यादा का शॉपिंग करते हैं तो दस दस रुपये प्रत्येक एक हज़ार के लिए आपको पेमेंट करना होता है। एक हज़ार से ऊपर का शॉपिंग करने के लिए जो आपका यूजेज चार्ज लग रहा है, यू ये जो चार्ज है दस रुपये का, ये हर एक हज़ार के लिए है। और इसको आप कैसे बचा सकते हो, तो इसको बचाने के लिए आपको सिंपली एक ट्रिक अपनाना है।
जब भी आप शॉपिंग करो तो शॉपिंग करने के बाद आपको मंथ एंड होने से पहले, मतलब अगर तीस का महीना है तो उनतीस या तीस, उनतीस तारीख तक आप पेमेंट कर दीजिए, और इकतीस का महीना तो तीस तारीख तक आप पेमेंट कर दीजिए, या फिर लास्ट डे भी पेमेंट करेंगे तो चलेगा, लेकिन एक तारीख मत होने दीजिए। अगर एक तारीख होता है तो ये जो एक्स्ट्रा चार्ज है यूजेज चार्ज के रूप में आपके अकाउंट में ये शो होने लगेगा। तो इससे बचने का एक ही उपाय है, वो सिंपल उपाय है, आप ये कर सकते हो कि आप महीना पूरने से पहले ही आप अपना पेमेंट जो ड्यू रहेगा उसको यहाँ पे पे कर दो। तो दोस्तों चलिए इसको मैं पे कर देता हूँ, क्योंकि मेरा जो वीडियो था मकसद ये भी बताना था कि पेमेंट कैसे करते हैं। तो मैं यहाँ पे पे नाउ पे क्लिक करता हूँ। बहुत सारा ऑप्शन यहाँ पे मिल गया है, मैं किसी भी तरह से यहाँ पेमेंट कर सकता हूँ, लेकिन मैं यहाँ पे यूपीआई अपना चूज करूँगा और यूपीआई से ही इसको पेमेंट करूँगा। तो मैं यूपीआई मेरा पहले से सेलेक्ट है, तो यूपीआई में यहाँ पे मैं कंटिन्यू बटन पे क्लिक करता हूँ। देखिए यहाँ पे आपको फ़ोनपे से पेमेंट करना है कि और अदर यूपीआई, तो हम यहाँ पे मैं फ़ोनपे से ही पेमेंट कर देता हूँ, पे नाउ पे क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों मैं यहाँ से वीडियो को पॉज करता हूँ और वीडियो को पॉज करने के बाद मैं लास्ट में आपको बता दूंगा कि पेमेंट सक्सेसफुल कैसे होता है। देखिए मैंने फ़ोनपे का जो पिन है यहाँ पे मैं डाल दिया हूँ और मेरा पेमेंट यहाँ पे चौदह सौ उनहत्तर रुपये का सक्सेसफुल दिखा दिया है। तो चलिए अब मैं Flipkart के ऐप में रिट्राइव हो जाता हूँ और Flipkart में ऐप में देखता हूँ वहाँ पे क्या शो हो रहा है। तो Flipkart के मैं ऐप में आ जाता हूँ मैं। देखिए हमारा पेमेंट जो है we have receive your payment Flipkart की तरफ से ये पॉपअप हमें शो हो रहा है। तो देखिए हमारा यहाँ पे फिर से हमारा क्रेडिट लिमिट है ये दो हज़ार आ गया है और हमारा अभी यूजेज अब हम अभी देखेंगे तो हमारा यूजेज अभी जीरो है। तो दोस्तों उम्मीद है इस वीडियो से आपको दो चीज़ सीखने को मिला होगा। पहला कि Flipkart Pay Later में रीपेमेंट कैसे करें, दूसरा कि Flipkart Pay Later का जो एक्स्ट्रा चार्जेज लगाया जाता है उस एक्स्ट्रा चार्ज को कैसे अवॉइड किया जाए, मतलब उसको लगने से कैसे बचा जाए। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया है कि मंथ लास्ट होने से पहले ही आप पेमेंट अगर कर देते हैं तो आपको एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगेगा। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद।